राजसभा की 16 सीटों में से भाज़पा ने जीती 8 सीटी, कॉंग्रिस को मिली 5, महराश्ट्र में 6, करनाटक और राजस्थान में 4, 4, जबकि हर्याणा में 2-2 सीटों के लिए राजसभा के द्युवार्शिक चुनाव कल हुए थे संपन्न केंद्र ग्रीह मंत्रियां मितिशाहाद द्युवीप में पश्चिम क्षेत्रिय परिशत के बैचक की करेंगया धक्षता, बैचक में शामिल होंगे गुजरात, महराश्ट और गोवा के मुख्य मंत्री, दादरा और नगर हवेली के साथ साथ दमन और द्युवीप के प्रशा सक भी बैचत में होंगे शामिल, केंद्र सूचनव प्रसारण मंत्री अनुराग सिंग ठाकुर आज से उत्तर प्रदेश के तीन दीवसियत दौरे पर लखनव और वारान असी में विभिन कारिक्रोमों में लिया भाग, कल हजरत गंज क्षेत्र में स्वचता अभियान मिले देश में कोरोना मामलू में लगातार बढ़ोत हुई जारी, पिछले 24 घंटों में आठ हजार से अधिक मामली आये सामनी, दैनिक पोजिटिवीटी रेट 2.4 एक प्रत्शत हुई दर्ज देश में अब तक 194 करोड 90 लाग से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए, 12 से 14 वर्ष आयुवर्ग के बच्चों को लग चुके हैं 5 करोड 41 लाग से अधिक टीके अमेरीका ने अंतर्राष्ट्रिय यात्रा के लिए कोविड नाइंटीन जांच की अनिवार्यता की समाप्त, इस कदम से महमारी के कारण लगा सबसे लंबा यात्रा प्रतिबंध हो सकता है समाप्त, ये नियम अमेरीका जाने वाले विमान यात्रियों के लिए कल आधी रात से हो जाएगा लागू आर्थिक संकट से जूज रहे श्री लंका को भारत ने दी बड़ी राहत 5.5 करोड डॉलर कर्ज की घुशना श्री लंका को उर्वरकों के आयाद के लिए दी मदद विहार के पोनिया में बड़ा हादसा बेटी की शादी का तिलग कर लोट रहे परिवार की गाड़ी तालाब में गिरी आठ लोगों की मौत हादसे में दो लोगों को बचाया गया युवा भारतिया ग्रेंड मास्टर आर प्रग्यानंद ने नौर्वे में जीता शत्रंज का ग्रूप A ओपन टूर्नामेंट 16 वर्षिया ग्रेंड मास्टर ने 9 राउंड में हासिल के 7.5 अंक